बेल आइकन को दबाईए और सब्सक्राइब कीजे मेरे चैनल टेकनिकल सपोर्ट को मैं आपके लिए ऐसे ही ज़रूरी वीडियो को लाते रहूँगा मेरे चैनल टेकनिकल सपोर्ट में आपका सौगत है तो दोस्तो आज हम देखेंगे कि किस तरह आपने SBI ऑनलाइन बैंकिंग की मदद से जो पैसा है तो वो दूसरों के खाते में भेज सकते हैं तो फिर चाहिए उसका खाता दोस्तों की SBI बैंक में हो या फिर SBI के बाहर दू पेमेंट एंड ट्रांसपर होएं तो आपने कोई सेक्शन में जाना है तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं यहां पर कई तरह के ऑप्शन आया हैं पेमेंट एंड ट्रांसपर में तो वन बैवन देखते हैं तो पहले है दोस्तों की मैनेज बेनी फिशरी एक बात याद र तो ठीक उसी तरह दोस्तो तो manage बेनी फीशरे में उस वक्ति की जो भी details है वो पहले save करनी पड़ती इसके फायद है दोस्तो बेनी फीशरे से फिर बात में जब आप किसी को भेजते हो यही तो अगर आपके बेनी फीशरी में वो include हुआ तो इंस्टंटली आप उसको पैसे भ नहीं है और आपको instantly अगर भेजना है तो यह जो यहां पर quick transfer है तो इसका भी उपयोग दोस्तो कर सकते हो तो इसमें maximum अभी limit 10,000 रूपीज की है तो 10,000 रूपीज दोस्तो तो अगर उसका सामने वाली का account अगर SBI में है दोस्तो तो तुरंत हो जाएगा अगर नहीं है तो फिर आपको quick transfer से IMPS या फिर इस तरह RTJS का साहरा लेना पड़ेगा तो इसमें charges लगते हैं दोस्तो ठीक है तो फिर यह quick charge का हो गया quick transfer money का हो गया तो manage bany feature में जाके देखते हैं दोस्तो वन बाइवन सबसे पहले तो आपको कोई भी आप manage bany किसी को add करते हो remove करते हो तो सबसे पहले आपको profile password डालना पड़ता है वो must रहता है दोस्तो या फिर जो भी आप कोई changes करते है अपने profile से तो उसमें आपको डालना ही पड़ता है profile password चलिए डालके submit करते है प्रोफाइल section में password डालके यहाँ पर manage bany fishery में आ गए इसके मदद से दोस्तो आपन bany fishery को add कर देंगे फिर चाहिए उनका account SBI में होगा जिसको भेज रहे तो पहले as a interbank bany fishery add कीजिए अगर उसका वेक्तिक account SBI से बाहर होगा तो interbank bany fishery के तोर पे save कीजिए credit card के bany fishery होंगे तो इसमें डाली इंट इसको भेज रहा हूं suppose कि मैं यह मान के चलता हूं कि जिसको भी भेज रहा हूं तो उसका account intra bank bany fishery तो मैं इसमें click करता हूं और एक बात याद रखे दोस्तों कि अभी मुझे problem आई थी यह जो profile password डालके क्योंकि क्या था दोस्तों मेरा जो caps lock है तो वह on था तो आप make sure कीजि में इस तरह का एक page open हुआ तो इसमें आपको जिस भी वेक्ति को भेजना होगा तो उसका नाम account number फिर से डाल दिया account number और limit डाल दी यहां पर limit देख सकते हैं दोस्तों कितनी के हैं यहां पर 10 lakh की amount है दोस्तों जी हां दोस्तों 10 lakh की maximum limit यहां पर दी गई है आपको यानि कि आप अगर बेनी फीशरी में add होके समने वालों को भेजेंगे तो 10 lakh तक भेज सकते हैं दोस्तों इसलिए बेनी फीशरी उस बेनी फीशरी क्रेट करना important है दोस्तों एक बार दोस्तों याद रखिए कि आप बेन दोस्तों तो आपने one by one tab में देखेंगे तो यहां से जिसको भी आपको दोस्तों सेंड करना है तो यहां पर पूरी डीटर लाल के submit कर दीजिए तो नेक्ट टैब है देख सकते हैं आपकी modify की tab है तो यहां पर जिस भी विक्ति को आपने add किया उसका नाम भी दीख जाएग तो modify पर जाके यहां पर go कर दीजे यहां पर फिर से वही page open होगा दोस्तों कि जो आपने add करते हुए बनाया तो उसमें save changes करें कि modify कर दीजे दोस्तों अब हम delete tab को देखेंगे तो अगर जो भी आपने beneficiary को add किया तो उसको remove करना है तो यहां पर delete में click किए जो multiple होंगे तो क यहां पर जब आप go go में जाएंगे तो पूरी detail दीखेंगे ठीक है दोस्तों कि कितनी उसकी राशी है कितनी आपने अप्रू की है ठीक है दोस्तों तो अब हम approve में जाएंगे यह काफी important tab है अपरू जो भी आप add करते हैं तो उसको approve करना पड़ता है उसकी limit को या फिर उस देखें दोस्तों कि दोनों में एक बात common है कि यह approve through ATM यानि कि IRATA और दोसरा है कि OTP आपके नंबर पर आएगा पर दोस्तों की main फायदा IRATA का क्या है IRATA यानि कि ATM में जाके आप उसको access दे सकते है यानि कि अप्रू कर सकते है इसका फायदा यही है दोस्तों IRATA का यहां पर प में दोस्तों क्या है कि आपके mobile register नंबर पर OTP आएगा लेकिन आप एक बार में एक ही benefit को add कर सकते हैं तो यहां पर आप कुछ terms and condition को पढ़ लीजिए दोस्तों और फिर approve कीजिए ठीक है दोस्तों तो approve through OTP भी करेंगे तो आपके mobile नंबर पर OTP आएगा transfer को option को देखते हैं use करके तो दोस्तों देख सचते हैं कि यहां पर quick transfer को option है अपना account number पहले दोस्तों select कर ले अगर one से जादा link है आपके SBI online banking के credential के साथ हो अपना account type यह देख लीजिए तो नीचे आपको आई जाएगा उस account का भी number तो जिसको भी भेजना है सिर्फ उसका नाम account number डालिए और option नीचे है दोस्तों कि within SBI की interbank तो इसमें click कीजिए SBI के अंदर होगा तो ठीक है दोस्तों और फिर दोस्तों तो यह details fill out करने के बाद में यहां पर IFSC details पूछे जारी तो उस account का IFSC code डाल दीजिए तो यह passbook में सभी मिल जाएंगे फिर नीचे है दोस्त तो लास्ट में यह टिक करके submit कर दीजिए दोस्तों तो इस तरह से आप किसी को भी बिना beneficiary add कि यह भी 10,000 तक की राशी को easily send कर सकते हैं दोस्तों तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा आपके लिए इसे जरू वीडियोस को में लाते रहूंगा जैहिन दोस्तों